नमस्ते दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है पाषाण काल से शुरू करते हैं। पिछली क्लास में हमने आदि मानव की विभिन्न नस्लों और उनके द्वारा बनाए गए औजार और औजार संस्कृतियों के अंतर संबंध पर चर्चा की थी। आज की क्लास से हम पाषाण काल का व्यवस्थित अध्ययन शुरू करते हैं। टॉपिक काफ़ी लेंदी है। मेरा उद्देश्य ये है कि आपको इसकी बेसिक इंफॉर्मेशंस, कोर इश्यूज के बारे में अवधारणात्मक स्पष्टता या कंसेप्चुअल क्लैरिटी ये होनी चाहिए। ये क्लास सामान्यतः सभी कोचिंग में सभी टीचर सबसे लास्ट में करवाते हैं, मैं इसको शुरू में करवा रहा हूँ कि पाषाण काल से संबंधित पूरी अवधारणा आपकी स्पष्ट हो सके। इसमें हम आज की क्लास में निम्न पुरापाषाण काल का टॉपिक करेंगे, लेकिन निम्न पुरापाषाण काल का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं ये चाहूँगा कि आपको एक छोटे से प्रयास के माध्यम से निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल, उच्च पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल, इनकी कालखंड और इनके औजारों की प्रकृति के बारे में और इनके आपसी अंतर संबंध के बारे में मैं आपको अपनी तरफ से बड़े सरल तरीके से जानकारी उपलब्ध करा पाऊँ। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। इसके लिए मैं चाहूँगा कि एक ही बोर्ड पर एक छोटे से चार्ट के माध्यम से आपको मैं ये सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करूँगा। अक्सर हो सकता है थोड़े छोटे हो जाएं, लेकिन आपको जो मैं कह रहा हूँ उन शब्दों पर आप थोड़ा गौर करना। हम जैसे टॉपिक का नाम है, इसको अगर मैं लिखूं तो पाषाण कालीन औजार, हम इस छोटे से हेडिंग के जरिए इसको समझ सकते हैं कि पाषाण कालीन औजार। अब ये पाषाण कालीन औजार किन किन कालखंडों में हमें इनको सब डिवाइड करना है और क्या इनकी कोर विशेषताएं हैं। बाकी ये सारी विशेषताएं जैसे जैसे हम ये सब सेक्शन अलग अलग करते जाएंगे वैसे वैसे ये सारी विशेषताएं वहाँ पर भी बताई जाएंगी, लेकिन यहाँ पर इनका एक तुलनात्मक जो अध्ययन है वो मैं कर रहा हूँ। तो हम इस बोर्ड को एक मोटे तौर पर तीन भागों में, या मैं यूँ कहूँ कि बल्कि पांच भागों में हम इसको बांट लेते हैं, क्योंकि निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल, ये तो अपने आप में एक अलग वर्गीकरण हो गया। इसके बाद में हम इसको मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल इसमें डिवाइड करेंगे। तो ये जो पहला सेक्शन है इसको हम डिवाइड करते हैं निम्न पुरापाषाण काल। मैं यहाँ पर केवल निम्न पुरा ही लिख रहा हूँ ताकि इस एक ही बोर्ड में, एक ही स्लाइड में आपको मैं सारी चीज़ें समझा सकूँ। दूसरा है मध्य पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा। तीसरा है उच्च पुरापाषाण काल। चौथा हम अगर विभाजन करें तो ये आ जाएगा मध्य पाषाण काल। और अंतिम अगर हम इसको बांटें तो ये आ जाएगा नवपाषाण काल। इसको मैं थोड़ा सा नीचे लिख लेता हूं, यानी नवपाषाण। ये अपना एक छोटा सा एक टेबल रूप में मैं इसको वर्गीकरण के माध्यम से आपको बता रहा हूँ। कालक्रम के बारे में हम पिछली स्लाइड में चर्चा कर चुके थे, इसलिए उसके बारे में मैं ज़्यादा अब इसमें नहीं बताऊंगा। निम्न पुरापाषाण काल कब से शुरू हुआ ये सब पिछली क्लास में बता चुके थे, और बाकी जैसे जैसे टॉपिक चलते जाएंगे कालक्रम हम फिर से इसके बारे में डिसाइड करते जाएंगे, बताते जाएंगे। मुख्य जो चीज़ है, हम औजारों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। वैसे निम्न पुरापाषाण काल 25 लाख से लेकर कुछ विद्वान 5-6 लाख वर्ष मानते हैं, वहाँ से शुरू होता है और लगभग 1.5 लाख वर्ष पहले तक माना जाता है, कई जगह 1 लाख वर्ष भी आता है। ये मैं वर्बली बता रहा हूँ लिखने के लिए क्योंकि एक स्लाइड में जगह कम पड़ेगी। तो निम्न पुरापाषाण काल के जो औजार हैं वो किसके बनते थे, ये मुख्यतः चीज़ आपको इसमें याद रखनी है कि ये औजार क्वार्ट्जाइट के बनते थे। किसके बनते थे? क्वार्ट्जाइट, या इसे हम कहें तो स्फटिक, इसके ये औजार बनते थे। क्वार्ट्जाइट या स्फटिक पत्थर के ये औजार बनते थे। दूसरा, ये औजार कोर औजार थे। कैसे औजार थे? कोर औजार थे, न कि शल्क आधारित औजार। यहाँ पर मैं आपकी एक सामान्य सी जो परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है उन प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप ये आइडेंटिफाई कर लें या मन में बिठा लें कि निम्न पुरापाषाण काल में क्वार्ट्जाइट औजार ही थे, यानी जो मध्य पुरापाषाण काल या उच्च पुरापाषाण काल या आगे नवपाषाण काल तक जो अन्य बहुमूल्य पत्थर जैसे चर्ट, जैस्पर, फ्लिंट, फ्लिंट और इस तरह के बहुमूल्य जो औजार पत्थर थे, इनसे जो बनते थे औजार वो नहीं है। क्वार्ट्जाइट केवल निम्न पुरापाषाण काल का एक्सक्लूसिव औजार है। चर्ट जैस्पर और फ्लिंट निम्न पुरापाषाण काल में नहीं मिलते हैं। यह चीज विशेष रूप से आपको दिमाग में बिठा के रखनी है। फिर उच्च पुरापाषाण काल में भी यही सेम पत्थर काम में लिए जाते हैं, chert jasper flint, chert jasper flint, flint, यही पत्थर काम में लिए जा रहे हैं। मध्य पुरापाषाण काल में भी सेम काम में लिए जा रहे हैं और नवपाषाण काल में भी यही सेम, अ, पत्थर काम में लिए जा रहे हैं। इनमें बाद में जैसे चेल्सीडेनी या चेल्सडेनी पत्थर और जुड़ गए। मैं फिर से रिपीट कर दूं, लगभग अगर पत्थरों की, औजारों की क्वालिटी के बारे में, क्योंकि मैंने इसमें आगे कुछ स्लाइड्स में पिछले वर्षों के आए हुए प्रश्न भी इसमें शामिल किए हैं, उन प्रश्नों से आपको ये मोटा-मोटा अंदाज हो जाएगा कि क्वार्ट्जाइट की अवधारणा को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं फिर से रिपीट कर दूं, निम्न पुरापाषाण काल में क्वार्ट्जाइट थे। ऐसा नहीं है कि मध्य उच्च और मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल यहाँ पे क्वार्ट्जाइट पत्थर काम में नहीं लिए जाते थे, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि निम्न पुरापाषाण काल में चर्ट जैस्पर और फ्लिंट जैसे पत्थर काम में नहीं लिए जाते थे। दूसरी चीज है कि ये जो औजार हैं वो कोर औजार होते थे। कोर औजार का मतलब है कि एक बड़ा पत्थर, एक बड़े पत्थर से दूसरे पत्थर की चोट मार के, दूसरा पेबल टाइप का या कोई भी पत्थर है उसको चोट मार कर उसके छिलके उतारे जाते थे, जिन्हें सल्क कहा जाता था। अंग्रेजी में हम उसे फ्लैक कह सकते हैं, एफ एल ए के ई। तो सल्क उतारे जाते थे और उन सल्कों को उतार कर जो मूल पत्थर बनता बचता था उसी से ही हैंड एक्स यानी हस्त कुठार या क्लीवर यानी विदारणी या खंडक और गंडासा, चॉपिंग चॉपर या चॉपर चॉपिंग, ये औजार बना लिए जाते थे। तो यहाँ पर कोर पत्थर काम में लिया जाता है, जबकि इस स्थान पर मध्य पुरापाषाण काल में यहाँ पर जो चीज काम में ली जा रही है <coughs> वो सल्क या फ्लैक, यानी कोर औजार बनने के बाद जो वेस्टेज बचता था उस वेस्टेज को काम में लिया जा रहा है। यानी यहाँ पर पत्थरों की औजारों की साइज निम्न पुरापाषाण काल में बड़ी होती थी, वो बेडोल होते थे, भारी होते थे, जबकि यहाँ पर सल्क के कारण ब्लेड, चाकू, इस तरह के जो औजार हैं या वेदक वेदनी, इस तरह के औजार, पॉइंटेड और छोटे औजार जो बाद में मध्य पाषाण काल तक आते आते माइक्रोलिथिक औजारों में कन्वर्ट हो गए, या उच्च पुरापाषाण काल तक ये आते आते एपी पैलियोलिथिक यानी माइक्रोलिथिक से थोड़े बड़े और इनसे थोड़े छोटे एपी पैलियोलिथिक औजारों में कन्वर्ट हो गए। ये तभी संभव होगा, हो पाया जब हमने कोर औजार को छोड़कर उसके सल्क पर काम करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर ये आगे सारे औजार हैं, सल्क औजार हैं, यानी निम्न पुरापाषाण काल में क्वार्ट्जाइट पत्थर होता था और कोर औजार काम में लिया जाता था, जबकि मध्य पुरापाषाण काल से आगे ये सारे सल्क पर आधारित औजार काम में लिए जाते थे। इस सल्क की ब्लेड भी बना ली जाती थी, पॉइंट, वेदक, वेदनी, खुरचनी, ये सारी चीजें सल्क से बनाई जाती थी। तो आगे नवपाषाण काल तक मोर और लेस कोर औजार और सल्क की जो अवधारणा, इनका जो एक म्यूचुअल रिलेशन है वो मैंने आपको समझाया है। और ये जो अंतर दोनों का, एक हम इसे कहें कि एक दूसरे के कंट्रास्ट में इनको समझने का जो नजरिया है, ये हमें निम्न पुरापाषाण काल के जस्ट बाद मध्य पुरापाषाण काल से ही समझ लेना है। आगे हम इसी को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, हमें अलग से इस चीज को नहीं समझना है। सामान्यतः प्रश्न ऐसा पूछ लिया जाता है, निम्न पुरापाषाण काल के औजारों की कौन सी विशेषता है या कौन सी विशेषता नहीं है, फिर उसमें से चार विशेषताएं बताकर कोई सी तीन, कोई से दो, इस तरह के कौन से सत्य हैं, सभी सत्य हैं, इस तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ऐसे प्रश्नों को हल करने में आपको मूल अवधारणा, उसकी समझ होना जरूरी है। अब हम इनके औजारों की नेचर के बारे में या औजारों के प्रकार के बारे में, नेचर तो हमने देख लिया, इनके प्रकार के बारे में देखें तो निम्न पुरापाषाण काल के जो औजार थे वो थे हैंड एक्स या हस्त कुठार, अंग्रेजी में इसे हैंड एक्स कहा जाता है। दूसरा है क्लीवर या विदारणी। एक चीज मैं और बता दूं कि आपको यूजीसी नेट कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर या स्कूल लेक्चरर के एग्जाम में पेपर हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में आता है, बाइलिंगुअल आता है। वहाँ पर ख़ास तौर पर इस शब्दावली में आप अंग्रेजी वाली शब्दावली को ज़्यादा प्रीफर करें, क्योंकि यहाँ पर कई बार ट्रांसलेशन में दिक्कत आ जाती है। तीसरा है चॉपर और चौथा है चॉपिंग। चौथा है चॉपिंग। अब <clears throat> इसको हस्त कुठार वाली इंडस्ट्री भी कहा जाता है या चॉपर चॉपिंग शब्द काम में आए ये भी कहा जाता है। अगर चॉपर चॉपिंग शब्दावली साथ में जुड़ी हुई है तो यह जो शब्दावली है इस आधार पर आप इसको क्या करोगे, निम्न पुरापाषाण काल से जुड़ी हुई है। ये कुछ से जुड़ी हुई जो पेयर में शब्द हैं वो आगे मध्य पुरापाषाण काल में भी आएंगे। जैसे मध्य पुरापाषाण काल के जो औजार हैं, मध्य पुरापाषाण काल के औजार अगर हम देखा देखें तो ये मध्य पुरापाषाण काल के औजार होंगे ब्लेड पर आधारित, ब्लेड होंगी। दूसरा ये औजार होंगे बोरर। तीसरा होगा पॉइंट या जिसे हम कह सकते हैं बेदनी। चौथा होगा स्क्रैपर, चौथा होगा ये स्क्रैपर। तो इसको बेसिकली यहां पर जो शब्द काम में लिया जाता है वो शब्द आता है, इसको स्क्रैपर एंड बोरर कल्चर कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? स्क्रैपर एवं बोरर संस्कृति, बोरर संस्कृति। हम मध्य पुरापाषाण काल को स्क्रैपर या बोरर, स्क्रैपर और बोरर संस्कृति भी कहते हैं। जबकि चॉपर चॉपिंग संस्कृति आएगी तो उसके लिए कौन सा काल आएगा? निम्न पुरापाषाण काल इसके लिए काम में आएगा। इसी तरह से इसी तरह से अगर हम देखें तो जैसे उच्च पुरापाषाण काल में जैसे मैंने बताया चर्ट, फ्लिंट, जैस्पर, चैल्सिडेनी ये औजार थे, इनके पत्थरों के औजार थे और ये सल्क आधारित औजार थे। और अगर इनको औजारों की संस्कृति के नाम से हम अगर जानें तो इसको हम कह सकते हैं कि ब्लेड एंड ब्यूरिन संस्कृति, क्योंकि यहाँ पर चाकू या ब्लेड जो है जिसे हमें फलक भी कहा जाता है, ये ज्यादा मात्रा में काम में ली गई, इसलिए दूसरा इसमें औजार था ब्यूरिन, अंग्रेजी में मैं लिख दूं ब्यूरिन, तो इसको कहा जाता था blade and burin culture, blade and burin संस्कृति। ये ब्लेड एंड ब्यूरिन संस्कृति थी, यह संस्कृति ब्लेड एंड ब्यूरिन संस्कृति थी, जबकि मध्य पुरापाषाण की संस्कृति स्क्रेपर एंड बोरर संस्कृति ये कहलाती है। अब यहां पर एक चीज हमें और समझनी है कि इसी को मध्य पुरापाषाण काल को एच डी सांकलिया ने ब्लेड संस्कृति भी कहा है। अगर केवल ब्लेड संस्कृति आए तो हम इसे मध्य पुरापाषाण काल भी कह सकते हैं, लेकिन ब्लेड ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल कब हुई? उच्च पुरापाषाण काल में। और ब्लेड के साथ ब्यूरिन आता है तो इसका उत्तर क्या होगा? ब्लेड एंड ब्यूरिन संस्कृति यानी फलक और तक्षणी संस्कृति। ब्लेड एंड ब्यूरिन संस्कृति जो है ये संस्कृति उच्च पुरापाषाण काल की है। स्क्रेपर एंड बोरर संस्कृति मध्य पुरापाषाण काल की है। और इसके अलावा चॉपर चॉपिंग जो संस्कृति है ये संस्कृति निम्न पुरापाषाण काल की है। इसके औजार जो हैं ये पेबल के बने होते थे। और जो पेबल है, एक चीज यहाँ पे और शब्द आता है, पेबल नदी में प्रवाह में पानी में घिसकर जो गोल मटोल पत्थर बन जाता था उसी को पेबल कहा जाता था। ये बड़े आकार के भी होते थे और हमारे पाषाणकालीन पूर्वजों ने इन बड़े आकार के पेबल्स को छील कर इनसे हस्त कुठार या ऐसी चीजें बनाई, क्लीवर, चॉपर, चॉपिंग, इस तरह की चीजें हमारे पूर्वजों ने ये बनाई। उच्च पुरापाषाण काल में के बाद में जब आता है मध्य पाषाण काल, तो मध्य पाषाण काल में हम हमारे जो औजार हैं ये औजार कैसे हो गए? छोटे हो गए, इसलिए इनको कहा जाता है माइक्रोलिथिक या सूक्ष्म पाषाण औजार की संस्कृति। अगर माइक्रोलिथिक शब्द आए तो माइक्रोलिथिक शब्द के लिए हमें सूक्ष्म, हिंदी में जो शब्द होगा वो शब्द होगा सूक्ष्म, यानी ये सूक्ष्म औजारों की संस्कृति है, माइक्रोलिथिक संस्कृति है। यहाँ पर एक शब्द और काम में लिया जाता है, इसको कहा जाता है एपिपेलियोलिथिक। उच्च पुरापाषाण काल के औजार हैं, ये कहलाते हैं इसके कंट्रास्ट में एपिपेलियोलिथिक। एपिपेलियोलिथिक का मतलब है ऐसे औजार जो माइक्रोलिथिक से तो बड़े हैं, लेकिन मध्य पुरापाषाण और निम्न पुरापाषाण काल वाले औजारों से छोटे हैं। ऐसे औजारों को एपिपेलियोलिथिक औजार कहा जाता है। ऐसे औजारों को एपिपेलियोलिथिक औजार कहा जाता है। तो अगर एपिपेलियोलिथिक शब्दावली है तो इसे उच्च पुरापाषाण काल से हमें अटैच करना है <coughs> और मध्य पाषाण काल में माइक्रोलिथिक। अब मध्य पाषाण काल के औजारों में एक विशेषता और आई कि अब चूंकि माइक्रोलिथिक सूक्ष्म औजार बनने लगे, हम होलोसीन काल में प्रवेश कर गए, हम लगभग दस हजार ईस्वी पूर्व के आसपास आ गए और यहाँ से आते आते मनुष्य की औजार बनाने का कौशल इतना ज़्यादा विकसित हो गया कि वो एक निश्चित ज्यामितीय आकृति के औजार भी बना सकते थे। तो यहाँ पर जो औजार मिलते हैं वो ज्यामितीय आकृति के औजार भी मिलना शुरू हो जाते हैं। ये औजार कैसे हैं? ज्यामितीय आकार के औजार। ज्यामितीय के साथ साथ गैर ज्यामितीय आकृति के औजार भी हमें मिलना शुरू पहले की तरह मिलना चालू है। ऐसा नहीं है कि सभी औजार ज्यामितीय आकृति के औजार हैं, लेकिन ये औजार ज्यामितीय आकार के औजार यहाँ पर मिलना शुरू हो जाते हैं। और इन औजारों में जैसे इनका आकार है या इन औजारों के हम नाम लिखें, जैसे समलंब, और वैसे औजार त्रिभुजाकार, आयताकार, इस तरह के औजार हैं। समलंब, दूसरा हम इसे अर्धचंद्र, हम जिसे कहें कि जैसे अर्धचंद्र या फिर वेदनी, वेदनी टाइप का औजार भी यहाँ पर है। ऐसा नहीं है कि पहले वाले औजार यहाँ पे काम में नहीं आ रहे, जैसे ब्लेड, बोरर, वेदनी, स्क्रेपर, ये सब औजार काम में आ रहे हैं, लेकिन अब ये इस तरह के जो नए नाम हैं, ये नाम भी यहाँ पर इस आपको विशेष रूप से याद रखने हैं। जैसे अन्य औजार हैं, जैसे फलक है या सूक्ष्म फलक कह सकते हैं, फलक टाइप यानी ब्लेड टाइप के औजार, यानी पहले वाले औजार भी काम में आ रहे हैं और बाद वाले जो नए औजार हैं ज्यामितीय आकार के, इनमें अगर इस तरह की शब्दावली आए जैसे त्रिभुज, चतुर्भुज, इस तरह के आकार, समलंब चतुर्भुज टाइप के औजार, तो जहाँ पर कहीं पे भी ज्यामितीय शब्द आता है हमें इसको अटैच करना है, मध्य पाषाण काल से इसको अटैच करना है। अब हम आते हैं नवपाषाण काल। नवपाषाण काल में जो मुख्य औजार हैं वो पॉलिश किए हुए औजार हैं।
एक जो औजार है ये पॉलिश किए हुए औजार हैं। और इससे पहले एक चीज़ यहाँ पे मध्य पाषाण काल के जो औजार निर्माण की तकनीक है उससे संबंधित मैं और चीज़ बता दूं कि यहाँ नाली तकनीक या फ्लूटिंग तकनीक के औजार बनते थे। जगह कम है इसलिए मैं ऊपर ही लिख लेता हूँ कि नाली या फ्लूटिंग, एक ही अंग्रेजी में इसे फ्लूटिंग कह देते हैं, हिंदी में इसे नाली तकनीक कह देते हैं। इनके ऊपर जब हम आगे टॉपिक में आएंगे तब थोड़ा डिटेल में चर्चा कर लेंगे कि नाली या फ्लूटिंग तकनीक के औजार थे, इनमें से ये तकनीक से औजार बनाए जाते थे। ये घात प्रतिघात या दबाव लगाकर भी ये औजार बनाए जाते थे। नवपाषाण काल के बारे में अगर हम चर्चा करें तो नवपाषाण काल के औजार पॉलिश या जिसे कहते हैं चमक वाले, इनका जो सतह थी वो काफ़ी घिस के चमकीली बना दी जाती थी, तो ये पॉलिश्ड संस्कृति के औजार कहलाते हैं। यहाँ पर मध्य पुरा पाषाण काल से एक और चीज़ शुरू होती है कि यहाँ पर हड्डी के औजार भी मिलना शुरू होते हैं। और हड्डी, क्योंकि मध्य पाषाण काल में मनुष्य ने पशुओं को पालतू बनाना शुरू कर दिया था, तो मनुष्य के ने पशुओं की हड्डियों के भी औजार बनाने शुरू कर दिए और ये औजार बाद में नवपाषाण काल तक भी जारी रहे। ऐसा नहीं है कि नवपाषाण काल में पशुपालन या पशुओं को पालतू बनाना बंद हो गया था, वो मध्य पाषाण काल में शुरू हुई है, नवपाषाण काल में तो वो चरम पर पहुंच गई। तो ये पॉलिश किए हुए औजार हैं। इनके औजारों की अगर हम नाम देखें तो यहाँ पर एक विशेष रूप से औजार आता है जो इसको अन्य से भिन्न करता है, उसको कहते हैं सेल्ट। बाकी इसमें जो सामान्यतः एनसीईआरटी की बुक्स में जो औजार मिलते हैं वो चार तरह के औजार मिलते हैं। एक तो कुल्हाड़ी, यानी कहीं पर भी अगर यह शब्द आए कि पालिश की हुई कुल्हाड़ी, तो आपको पालिश शब्द को देखते ही आपको नवपाषाण काल की तरफ ही जाना है। जैसे कुल्हाड़ी हो गया, दूसरा औजार हो गया सेल्ट, तीसरा औजार हो गया छेनी, जिसे हम राजस्थान में टांकी भी बोलते हैं स्थानीय भाषा में, पूरे देश में अलग अलग स्थानों पर इसके अलग अलग नाम हो सकते हैं। और चौथा हो गया बसूले। ये औजार नवपाषाण काल के प्रमुख औजार थे। सामान्यतः परीक्षा में ये शब्द आता है कि नवपाषाण काल ये औजार देके कि हस्त कुठार, क्लीवर, चॉपिंग, और एक नाम इसमें से आपको मान लीजिए सेल्ट दे दिया कि कौन सा निम्न पुरापाषाण काल का औजार नहीं है। मेरा यहाँ पर इस स्लाइड के माध्यम से, एक फ्लो चार्ट के माध्यम से पूरा जो आपका वर्गीकरण है उसको यहाँ पर समझाना था। और ये जो औजार हैं ये पॉलिशदार होते थे और पॉलिश के लिए इनको कैसे करते थे, यहाँ पे अगर हम झा श्रीमाली की किताब देखें तो उसमें दो शब्द और आते हैं, टंकित और घर्षित।
और पॉलिश किए हुए औजार। चूँकि हिंदी माध्यम में क्रियान्वयन निदेशालय की झा श्रीमाली की किताब में ये शब्दावली मिलती है, तो इस तरह का प्रश्न भी बन सकता है कि कौन सी चीज़ नवपाषाण काल से संबंधित नहीं है। जैसे टंक बनाने की तकनीक, नाली, ए आ गया नाली, दूसरा टंकित, सी आ गया घर्षित, चौथा पॉलिश्ड। तो नवपाषाण काल में या मत कौन से मध्य पाषाण काल से संबंधित है, तो नाली या फ्लूटिंग टेक्निक है, ये मध्य पाषाण काल से संबंधित है। तो ये मोटी मोटी इसके आधार पर मैंने आपको एक छोटी सी एक फ्लो चार्ट के माध्यम से इन औजारों के बारे में एक सामान्य जानकारी दी है। डिटेल एनालिसिस हम जैसे जैसे हर सब यूनिट जो छोटी छोटी यूनिट करते जाएंगे उनमें हम और ज़्यादा चर्चा करेंगे। मेरा उद्देश्य यह था कि एक फ्रेम में आपको इन सब चीज़ों के बारे में मैं बता सकूं। अगर एक लाइन में मेरे से आप पूछें तो मैं यही कहूँगा कि क्या केवल आप निम्न पुरापाषाण काल की ये चीज़ याद रख लो कि ये औजार क्वार्ट्जाइट के थे और कोर औजार थे और पेबल से बनते थे, पेबल पत्थर के होते थे। बाकी आप इसके आधार पर या ये शब्दावली की स्क्रेपर और बोरर संस्कृति मध्य पुरापाषाण काल की है, ब्लेड एंड ब्यूरिन उच्च पुरापाषाण काल की है और माइक्रोलिथिक मध्य पाषाण काल के हैं, तो इससे आपकी एक कोर अवधारणा, बेसिक अवधारणा स्पष्ट हो जाएगी। तो अब हम इसकी नेक्स्ट जो क्लास है, जो नेक्स्ट जो स्लाइड के माध्यम से मैं आपको थोड़ा।